दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बड़ी खबर बिहार से जा रहे हैं डीआईजी मनु महाराज। सरकार ने तीन आईपीएस को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने की दी सहमति। जी हां, बिहार सरकार ने राज्य के तीन आईपीएस अफसरों को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने की सहमति दे दी है। इनमें बीएमपी के डीजी आरएस भट्टी, एडीजे कुंदन कृष्णन और सारण के डीआईजी मनु महाराज का नाम शामिल है। उन्नीस सौ चौरानवे बैच के अधिकारी कुंदन कृष्णन राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में संयुक्त सचिव बनाए गए हैं। तीन साल के लिए उनकी प्रतिनियुक्ति की गई है। आईपीएस अफसर कुंदन कृष्णन बिहार में कई महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं। पटना के एसएसपी के अलावा वह जोनल आईजी पटना भी रहे हैं। यह सूचना बिहार सरकार की ओर से जारी की गई है, लेकिन मनु महाराज और आईपीएस आरएस भट्टी को लेकर फिलहाल कोई आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है। बड़ी खबर, कोविड 19 से मरने वालों के आश्रितों को मिलेगा चार लाख का अनुदान। पटना जिला प्रशासन ने जारी किया व्हाट्सएप नंबर, ऐसे करे अप्लाई। जी हाँ, कोविड 19 के संक्रमण से मृत व्यक्तियों के आश्रितों को मुख्यमंत्री राहत कोष से चार लाख अनुग्रह अनुदान भुगतान करने का प्रावधान है। अनुग्रह अनुदान के लिए विभिन्न माध्यमों से आवेदन प्राप्त हो रहे हैं एवं दूरभाष पर भी लोगों के द्वारा पूछताछ की जा रही है। ऐसी स्थिति में लोग की सुविधा हेतु जिला प्रशासन द्वारा नियंत्रण कक्ष का दूरभाष नंबर जीरो छः से बारह बाईस उन्नीस शून्य नौ शून्य तथा व्हाट्सएप नंबर चौरानबे तीस चौबीस पैंतालीस उनसठ परिचालित किया गया है। इस नंबर पर या व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करने वालों का विविध प्रपत्र में निम्न सूचनाएं प्राप्त करने का निर्देश दिया गया है, जिसमें मृतक का नाम, पूर्ण पता, कोविड 19 पॉजिटिव होने की तिथि एवं रिपोर्ट, मृत्यु की तिथि, आश्रित का नाम एवं संबंध मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। आप इस वीडियो को शेयर करके उन तक जरूर पहुंचाएं जिन्हें इनकी जरूरत है। बड़ी खबर, कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के भरण पोषण की जिम्मेदारी उठाएगी कांग्रेस, जारी होंगे हेल्पलाइन नंबर। जी हाँ, प्रदेश कांग्रेस ने कोरोना महामारी से अनाथ हुए बच्चों के भरण पोषण की जिम्मेदारी उठाने का फैसला किया है। प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा ने पार्टी के हेल्पलाइन नंबर पर लगातार आ रही मदद को देखते हुए यह फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि बिहार कांग्रेस वैसे बच्चे जिनके माता-पिता दोनों कोरोना महामारी का शिकार होकर गुजर गए हों और वे आर्थिक रूप से बेहद कमजोर हो, कांग्रेस उनकी शिक्षा और भरण पोषण का खर्चा उठाएगी। पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के निर्देश पर यह फैसला हुआ है। बड़ी खबर, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत शहर में बयालीस स्थानों पर ई टॉयलेट मेगा स्क्रीन संचालन के लिए निविदा जारी। थ्री पेंटिंग परियोजना से बढ़ेगी शहर की खूबसूरती। जी हाँ, पटना स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा शहर वासियों को स्मार्ट टॉयलेट की सुविधा प्रदान की जाएगी। परियोजना के अंतर्गत कुल बयालीस ई टॉयलेट बनाए जाएंगे। शौचालय की स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए ऑटोमेटिक फ्लश की व्यवस्था की जाएगी। इसके माध्यम से नियमित अंतराल पर टॉयलेट की सफाई स्वतः होती रहेगी।
स्मार्ट टॉयलेट में हर समय पावर बैकअप रहेगा। परियोजना के लिए पीएससीएल द्वारा निविदा 29 मई 2021 को प्रकाशित की जाएगी। इसके अलावा पटना स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत शहर के 14 स्थानों पर विशेष थ्री पेंटिंग एवं 8 स्थानों पर कलाकृतियों का अधिष्ठापन किया जाएगा।
इसकी
विभिन्न थीम पर विशाल का चित्रकारी एवं कलाकृतियों के माध्यम से शहरवासियों को स्वच्छता, कबाड़ से जुगाड़, महिला सशक्तिकरण, पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक किया जाएगा।
गा
दूसरी ओर गांधी मैदान अवस्थित गांधी मूर्ति के पास विशाल का मेगा स्क्रीन पर फ़िल्म, डॉक्यूमेंट्री, विभिन्न स्पोर्ट मैच का प्रसारण एवं सभी शो का प्रबंध विशेष इवेंट मैनेजमेंट एजेंसी के माध्यम से किया जाएगा। इस कार्य के लिए पीएससीएल द्वारा सोमवार को निविदा जारी कर दिया गया है। करीब 9 करोड़ की लागत से परियोजना के लिए screen, sound system, control room आदि की व्यवस्था की गई है। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी चौसठवीं के अभ्यर्थियों का होगा इंतज़ार खत्म, रिज़ल्ट की तारीख का ऐलान। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोजन की चौसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के अंतिम परिणाम जल्द आ सकते हैं।
ऐलान।
आयोग की तरफ़ से दी गई सूचना की माने तो परिणाम अगले जून माह के पहले सप्ताह में जारी किए जा सकते हैं। ज्ञात होगा बीपीएससी ने इंटरनेट व सोशल मीडिया पर परिणाम जारी होने में हो रही विलंब को लेकर उठ रहे सवाल के बाद अपनी बात कही है। आयोग के एग्ज़ाम कंट्रोलर के अनुसार परीक्षा फल तैयार करने की प्रक्रिया तेज है। लॉकडाउन के कारण परेशानी हुई है। आयोग के कई अधिकारी व कर्मी भी कोरोना के चपेट में आ गए थे। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी अपने ट्विटर हैंडल से चौसठवीं परिणाम को लेकर कहा था कि तीन साल में चौसठवीं बीपीएससी का पीटी, मेंस व इंटरव्यू पूरा किया।
में
इंटरव्यू फरवरी में ही पूरा हो चुका है, लेकिन अंतिम परिणाम अभी तक प्रकाशित नहीं किया गया है। बड़ी खबर, गाँवों में एंबुलेंस खरीदने को बिहार सरकार देगी दो लाख रुपए, सात दिनों में बैंक अकाउंट में आएगी राशि। जी हाँ, ग्रामीण इलाकों में जल्द ही बड़ी संख्या में एंबुलेंस सेवा बहाल हो सकेगी। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत एंबुलेंस खरीद पर अनुदान के लिए परिवहन विभाग ने 1020 लोगों का चयन कर लिया है। इनकी अंतिम चयन सूची भी जारी कर दी गई है।
है।
आपको बता दें कि सूची में चुने गए आवेदकों को एंबुलेंस की खरीद पर 50 फ़ीसदी या अधिकतम दो लाख रुपए का अनुदान सीधे उनके खाते में भेज दिया जाएगा। सभी एंबुलेंस ऑक्सीजन युक्त तथा प्राथमिक चिकित्सा सुविधा के साथ होगी। खबर, राशन वितरण में गड़बड़ी होने पर यहाँ करे शिकायत, डीलर पर होगा एफआईआर, समय पर दुकान नहीं पहुँचना भी पड़ेगा भारी। कोरोना महामारी के बीच राशन वितरण में लापरवाही करने वाले डीलरों पर सरकार नजर बनाए हुए हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के डीलरों द्वारा मधुबनी और मुजफ्फरपुर जिले में लाभुक परिवार के बीच खराब खाद्यान्न वितरण की शिकायत मिलने के बाद सरकार एक्शन में है। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने संबंधित जिलों के एसडीओ को मामले की जांच कर जिम्मेदार डीलर पर कार्रवाई का आदेश दिया है। लाभुक परिवारों को खराब क्वालिटी का अनाज देना डीलरों को अब महंगा पड़ेगा। सरकार इस मामले में गंभीरता बरते हुए खाद्य सचिव ने डीलरों को इस मामले को लेकर आगाह किया है और चेतावनी देते हुए कहा कि अगर खराब खाद्यान्न वितरण की कोई शिकायत सामने आती है तो संबंधित डीलर के ऊपर प्राथमिकी दर्ज करते हुए आगे की कार्रवाई की जाएगी।
हुए है।
इसके अलावा उन्होंने कहा कि यदि निर्धारित समय पर डीलर दुकान पर नहीं हाजिर होते हैं तो उन पर कार्रवाई की जाएगी।
इसकी।
वहीं लाभुक को अपील की है कि राशन वितरण में गड़बड़ी की शिकायत हो तो तत्काल एसडीओ कंट्रोल रूम में करें। बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट का नीतीश सरकार को आदेश, लॉकडाउन के नाम पर पुलिस की बर्बरता हो बंद। जी हाँ, पटना हाईकोर्ट बिहार में कोरोना वायरस की रोकथाम को लेकर किए जा रहे कार्यों की मॉनिटरिंग कर रही है। इसी कड़ी में मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने कोरोना से संबंधित याचिकाओं की सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य सरकार को आदेश दिया है कि लॉकडाउन के नाम पर हो रही पुलिस की बर्बरता को रोका जाए, गांव के लोगों को ही उन्हीं की भाषा में कोरोना रोकथाम के उपाय की सूचना दी जाए। आपको बता दें कि कोर्ट ने सरकार को कई आदेश दिए हैं, जिनमें लॉकडाउन के नाम पर यदि पुलिस बर्बरता करती है तो उस पर तुरंत रोक लगाई जाए। कोरोना वायरस के रोगी या देखभाल करने वालों से अगर दुर्व्यवहार किया जाता है तो उस पर तुरंत कार्रवाई की जाए। गांव के लोगों को उन्हीं की भाषा में कोरोना रोकथाम के उपाय की सूचना दी जाए। कोरोना सेंटर में काम करने के इच्छुक युवाओं के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया जाए। इसके अलावा हाईकोर्ट ने बिहाटा के कोरोना अस्पताल की सुविधाओं और उनकी कमियों के बारे में जानकारी मांगी है। अब 2 जून को इस मामले की अगली सुनवाई होगी। खबर, कोरोना से जंग में एक करोड़ से अधिक बिहार वासियों ने लगाया टीका, विशेष विमान से मंगाए जा रहे हैं वैक्सीन के खेप। जी हाँ, बिहार में कोरोना के दूसरे लहर की जद में आने के बाद अब वायरस से जंग जीतने की ओर बढ़ रहा है। इस दौरान सरकार प्रदेश में कोरोना वैक्सीन का टीका युद्ध स्तर पर लगाने में जुटी हुई है। कोरोना महामारी के खिलाफ राज्य में टीकाकरण अभियान जोर शोर से चल रहा है। सूबे में टीकाकरण का आंकड़ा अब एक करोड़ के पार जा चुका है। गौरतलब है कि बिहार में 16 जनवरी से कोरोना टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई थी, यानी अब तक एक सौ उनतीस दिनों के अंदर राज्य में एक करोड़ से अधिक लोगों को कोरोना का टीका दिया जा चुका है। अगली बड़ी खबर, बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा 2021 अब 11 जुलाई को होगी, आवेदन की अंतिम तिथि भी बढ़ी। जी हाँ, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी ने कोरोना महामारी के कारण संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा को स्थगित किया है। अब 15 जून के बजाय 11 जुलाई को बीएड की परीक्षा होगी। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि भी बढ़ा दी गई है। बिना विलंब शुल्क के साथ 5 जून तक फॉर्म भरा जा सकता है। वहीं विलंब शुल्क के साथ 8 जून तक आवेदन किया जा सकता है। जिन्होंने अब तक आवेदन नहीं किया है वे फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए Bihar C E T B E D I N M U dot in को ओपन करके परीक्षा फॉर्म भरा जा सकता है।
इसके साथ ही जो इस चैनल पे नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर ले, ताकि रोजाना बिहार के ताज़ा अपडेट आपके मोबाइल में मिलते रहेंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।